मंगल को ग्रहों के सेनापती माना गया है, वर्तमान में मंगल धनु राशी में विराजमान है, मंगल अगले महिने फरवरी में राशी परिवर्तन करेंगे, मकर राशी में मंगल के गोचर से कुछ राशियों की किस्मत चमकीगी, जो तिशचार्य, पंडित, पंकच पाठक के अनुसार समय समय पर मंगल अपनी चाल में बतलाव करती है इसके कारण सभी राशियां प्रभावित होती है मंगल की शुप स्थिती व्यक्ति को खूब मान सम्मान दिलाती है वर्तमान समय में मंगल धनू राशी में विराजमान है अब मंगल अगले महीने राशी परिवर्तन करेंगे अब धनु राशी से मकर राशी का मंगल का सफर कुछ राशी वालों के लिए भाग चमका उठेगा ऐसी में जानते हैं मंगल के गोचर से किन राशी वालों के अच्छे दिन शुरू होंगे देखिए मंगल ग्रह जो है तो भूमी पुत्र भी कहा जाता है मंगल जो है एक प्रूर ग्रह भी माना गया है और मंगल जो है पुरुष प्रधान ग्रह भी है इसके सांती सांत विवाद को जन्म देना विनास को जन्म देना और युद्ध को जन्म देना ये मंगल के प्रमु भूमी से सम्मंदित लाव देने वाला घ्रहवी है तो ग्रहवी है मंगल बरतबार में धनुरासी में हैं और धनुरासी से 5 फरवरी 2024 को मकर रासी में प्रवेश करने जा रहे हैं तो 5 फरवरी 2024 को मंगल जब मकर रासी में जाएंगे तो अपनी उच्छ रासी में प्रवेश कर जाएंगे जब मंगल अपनी उच्छ रासी में प्रवेश कर जाएगा तो कुछ रासी वालों को विशेश सुबदायक फल देने बाले हैं जिनमें मीन रासी रस रासी और मेश र मेंजराशी वालों के लिए मैंडियों के लिए कुछ दिनों के लिए मेंजराशी वालों को उनकम में बलोतरी देगा भूमी से लब देगा निवेस से लब scroll में में69 3 त Ala You मेंगे को और मेंism 52 28 के लिए मृसमारी द्रاجम होगा तरस तकम मेंiset driving जैनकियों निवेस होगा रखा है किसी जमीन में किसी शेयर मार्केट इप्यादी में दिनिवेश करके रखा है अब उनके लिए उस निवेश से जवरदस्त फायदा उनको होने जा रहा है तो पारिवारिक सुखसानती की में सरासी बालों को रापती होगी 37 मेंस रासी बालों के लिए यात्रा की योग भी भार्यम की यात्रा के सुवयात्रा के आंगलिक यात्रा के योग भी बनेंगे ब्रस रासी बाले के लिए व्यापार में लाप देने बाला है जो ब्रस रासी की जातक नोक्री करते हैं नोक्री में उनको उन्नती देने बाला है जो प्रस रासी की डातक विध्यारती हैं उनको परिक्षा इत्यारी में सफलता की प्राक्ति होगी यात्रा के भी उनकी योग बनेंगे इस परकार इन तीन रासी के लिए मेन प्रस और मेस रासी के लिए मंगल का रासी परिवरतन इस सुबदायक लावदायक होगा और इसके अतरिक्त आंसिक रूप से धनू रासी वालों के लिए भी यहां आठ्थिक लाव के लिए यहां रासी परवर करना है